नमस्कार, मैं हूं बिलाल और आप देख रहे हैं मेरे साथ जन सरोकार। हमारा खास कार्यक्रम जन सरोकार में बात करेंगे चीन और भारत की सीमा पर सुरक्षा को लेकर। सरकार चीन से लगती हुई सीमा पर सुरक्षा को देखते हुए यहाँ पर आईटीबीपी की यहाँ पर सात नई बटालियन खड़ी करने जा रही है। एक क्षेत्रीय मुख्यालय भी वहां पर बनेगा। पीएम नरेंद्र मोदी के यहाँ पर अध्यक्षता में हुई सीसीएस सुरक्षा मामलों की मंत्रिमंडल समिति की बैठक में इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। अब सुरक्षा के लिहाज से ये बड़ा कदम उठाया जा रहा है, जिसका फायदा देश की सुरक्षा में लगे यहाँ पर सभी जवानों को मिलेगा। आपको बता दें कि चीन की सीमा पर भारत की तरफ से सुरक्षा को बड़े ही यहाँ पर अच्छे तरीके से करने की यहाँ पर कोशिश की जा रही और कदम उठाए जा रहे हैं। और इसके साथ ही यहाँ पर वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को भी मंजूरी दे दी गई है। इसके तहत यहाँ पर लोगों को वापस बॉर्डर के गांवों में बसाने का भी प्लान है, ताकि लोगों को वहां पर बसाया जा सके और एक अच्छा माहौल वहां पर क्रिएट किया जाए। बॉर्डर पर चीन के दुस्साहस को देखते हुए भारत ने दो बड़े फैसले लिए हैं। केंद्रीय कैबिनेट ने यहां पर सीमावर्ती क्षेत्रों से पलायन रोकने और साथ ही लोगों को वापस बसाने के लिए उत्तरी सीमा से लगते रिहायशी इलाकों में व्यापक विकास कार्यों का खाका भी खींचा है। कदम उठाया जा रहा है ताकि लोगों को वहां पर रोजगार मुहैया कराए जाएं, सुविधाएं मुहैया कराई जाएं और लोगों को वहां पर बसाया जाए, ताकि फिर से वहां पर एक चहलकदमी देखी जाए। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के लिए 4,800 करोड़ रुपए की धनराशि को भी मंजूरी दी गई है। सरकार यहां पर बॉर्डर पर लोगों को यहां पर स्थायी रूप से बसाकर एक तरह का ह्यूमन शील्ड तैयार करना चाहती है और इसके साथ ही यहाँ पर अरुणाचल में बॉर्डर के चप्पे चप्पे की सुरक्षा के लिए भारत तिब्बत सीमा पुलिस की सात नई बटालियनों को भी स्वीकृति दी गई है। पीएम नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया कि वाइब्रेंट विलेज कार्यक्रम के कैबिनेट का निर्णय दूरदराज और साथ ही सीमावर्ती क्षेत्रों में रहने वाले कई लोगों के लिए फायदेमंद होगा। पर्यटन, कौशल विकास, उद्यमिता प्रमुख फोकस क्षेत्रों से होगा और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 4,800 करोड़ रुपए के आवंटन के साथ चालू वित्तीय वर्ष 2025-26 तक के लिए केंद्र सरकार की फंडिंग पर बॉर्डर स्टेट्स के लिए वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को मंजूरी दी है। और इन्हीं क्षेत्रों में यहाँ पर हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और साथ ही केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख शामिल हैं।
कैबिनेट के फैसले पर गृह मंत्री अमित शाह ने भी ट्वीट किया, सीमावर्ती क्षेत्रों के विकास और साथ ही वहां के लोगों का जीवन स्तर को भी ऊपर उठाने के लिए पहली बार कोई सरकार इतनी संलिप्तता से काम कर रही है। कैबिनेट की तरफ से स्वीकृत वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम से छह सीमावर्ती गांवों का यहां पर कायाकल्प होगा, जिससे पलायन रुकेगा और साथ ही सीमा सुरक्षा ज्यादा मजबूत होगी। दरअसल कैबिनेट के इस फैसले का मकसद चार राज्यों के 19 जिलों और साथ ही 46 बॉर्डर ब्लॉकों के यहां पर कुल दो हज़ार नौ सौ छियासठ सीमावर्ती गांवों का व्यापक विकास करना है। पहले चरण में छह गांवों पर फोकस किया जाएगा। सुरक्षा विश्लेषकों का यहां पर मानना है कि सीमा के पास अस्थायी बसावट से सुरक्षा बढ़ेगी, विकास और साथ ही मूलभूत सुविधाएं मिलने से लोगों में वहां पर देशभक्ति की भावना बढ़ेगी। बॉर्डर के पास दुश्मन की हर हलचल की भी जानकारी और साथ ही लगातार अपडेट मिलता रहेगा। यही नहीं, इस तरह के यहाँ पर स्थायी जो है बसावट के सीमा वार्ता के भी दौरान यहाँ भारत के क्षेत्रीय दावे को भी मजबूती मिलेगी और पड़ोसी देश के यहाँ पर अतिक्रमण को किसी भी यहाँ पर कोशिश को रोका जा सकेगा। आईटीबीपी ने आपको बता दें कि इस समय अट्ठासी हजार चार सौ तीस जवान हैं जो कि यहाँ पर लद्दाख में काराकोरम पास से लेकर अरुणाचल प्रदेश में जासेपला तक तीन हजार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर लंबी भारत चीन सीमा की सुरक्षा में तैनात हैं। आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।